तो ये देखिए ऐसे आपका filmora स्टार्टिंग पेज आता है। अगर आपके कोई प्रोजेक्ट हैं तो वो यहाँ पे सेव रहते हैं, तो न्यू प्रोजेक्ट पे जाते हैं। तो ये इसका मेन जो फर्स्ट पेज है ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे प्रोजेक्ट मीडिया है, मीडिया का जो भी आपका मतलब यहाँ पे आप इंपोर्ट करेंगे वो मीडिया यहाँ पे आएगा। इंपोर्ट के लिए आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी यहाँ पे कर सकते हैं कहीं से भी जहाँ आपका प्रोजेक्ट है, और यहाँ से फाइल से जाके भी इंपोर्ट मीडिया कर सकते हैं। ये हमारा प्रीव्यू है, यहाँ पे हमारी वीडियो दिखेगी जो हम एडिट कर रहे हैं, और ये हमारी टाइमलाइन है। और ये सारे जितने फंक्शन हैं इनकी बात हम करते हैं। तो हम इसी में से ही एक सैंपल वीडियो से कोई भी वीडियो ले लेते हैं। जैसे हम यहाँ पे अदरवाइज़ कोई भी वीडियो इंपोर्ट करते हैं तो उसे यहाँ पे टाइमलाइन पे लेके आएंगे, और टाइमलाइन के इसको बड़ा छोटा करने के लिए ये देखिए यहाँ पे माइनस और प्लस का है। जैसे हम बड़ा करेंगे तो टाइमलाइन हमारी जो है वो जूम हो जाएगी। तो जैसे देख सकते हैं आप, ये जो सैंपल वीडियो है छोटा सा लिया है हमने क्लिप सिर्फ आपको समझाने के लिए, और ये सारे टूल यहाँ पे एक्टिव हो गए हैं। जैसे ही हमने मीडिया लाइन पे किसी भी वीडियो को इंपोर्ट किया है तो आप देख सकते हैं ये कर्सर है हमारा, और इसमें भी ये कैंची का कट लगा हुआ है। आपको कहीं से भी वीडियो को कट करना है आप सीधा डायरेक्ट यहाँ पे कट कीजिए, देख सकते हैं वीडियो अलग हो गया है। और यहाँ से नहीं करना चाहते तो ये देखिए कैंची की यहाँ शेप है, जैसे ही कर्सर आप चेंज करेंगे तो ये कट का कैंची का निशान यहाँ पे भी है। और अगर आपको लगता है गलत ये कट लगा है तो यहाँ से आप एंडो भी कर सकते हैं। देखिए जो भी पोर्शन आपको आपने कट किया है, जैसे देखिए इसको डिलीट करना है तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं और यहाँ से फिर अंडो कर देते हैं। और उसके बाद ये है क्रॉप का। क्रॉप अगर आपको वीडियो को करना है, देखिए ऐसे जूम करना है या कुछ भी करना है तो आप देख सकते हैं ये क्रॉप हो गया। और ये देख सकते हैं ये स्पीड है, आपको वीडियो की स्लो स्पीड करनी है या फास्ट करनी है, या फिर आपको रिवर्स मतलब बैक शॉट लगाना है तो यहाँ से रिवर्स कर सकते हैं। उसके बाद अगला देखते हैं तो ये कलर का है, एडजस्टमेंट का है, ये कुछ कूल वार्म कूल मैक्स ये जो प्रीसेट दिए हुए हैं। अगर प्रीसेट नहीं खुद आपने करना है तो आप यहाँ से भी इसके कलर वगैरह देखिए एक्सपोजर कर सकते हैं, ब्राइटनेस कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट कर सकते हैं, तो अपने हिसाब से आप यहाँ से भी कलर कलेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद ये क्रोमा की का है, अगर आप ग्रीन स्क्रीन का यूज़ करते हैं तो यहाँ से आप ग्रीन स्क्रीन को यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। कोई भी ग्रीन स्क्रीन का जो फुटेज रहेगा आपको यहाँ से ये देखिए यहाँ पे जितना ग्रीन था वो गायब हो गया है, तो यहाँ से आप ग्रीन स्क्रीन का बहुत ही आसानी के साथ यूज़ कर सकते हैं इसे।
तो ये मेन जो फंक्शन यहाँ पे है, ये सेम फंक्शन यहाँ पे भी ऐसे ही निकलते हैं। देखिए कॉपी कट है, अंडो है, डिलीट है। तो टूल में भी सेम वही है, क्रॉप है, क्रॉप जूम है, रोटेट है, अगर वीडियो को आपको रोटेट करना है तो ये सारे यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं। इसके शॉर्ट यहाँ पे भी दिए हुए हैं, यहाँ से भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसके बाद चलते हैं ऑडियो में। ऑडियो में देख सकते हैं ये बहुत सारे ऑडियो प्रीसेट दिए हुए हैं। ऑडियो अगर आपको जैसे कोई सॉन्ग या कुछ भी करना है तो आप सीधा ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए यहाँ पे। ये देखिए नीचे ऑडियो का ट्रैक बन गया। अगर आपको म्यूज़िक वगैरह नहीं लगाना है तो इसको डिलीट कर देता हूँ। आप वॉइस ओवर अगर करना चाहते हैं तो उसके लिए जैसे मीडिया में जाते हैं, ये देखिए रिकॉर्ड, और यहाँ पे ये वॉइस ओवर है और ये आपका जो भी एक्सटर्नल माइक होगा वो यहाँ पे दिख जाएगा। आप यहाँ से देखिए बटन दबाते ही रिकॉर्डिंग का ऑप्शन यहाँ पे शुरू हो गया है। तो जो भी रिकॉर्ड कर रहे हैं, देखिए नीचे हमारे, इसे बंद करते ही ये देखिए नीचे जो हमारा एक ट्रैक बन गया है वॉइस ओवर का। तो बहुत ही आसानी के साथ आप यहाँ पे वॉइस ओवर भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। उसके बाद है टाइटल। तो कोई भी वीडियो बनाते हैं तो उसमें टाइटल बहुत ज़रूरी रहता है। तो टाइटल के बहुत सारे फॉर्मेट हैं यहाँ पे। यहाँ पे भी कुछ नहीं करना है, यहाँ से आपको जो भी फॉर्मेट इसमें से लगाना चाहते हैं आपको ये प्रीव्यू यहाँ दिख जाएगा। यहाँ से उठाकर टाइमलाइन पे ले आना है। टाइमलाइन पे लाते ही इस पर डबल क्लिक कीजिए, इसकी सेटिंग खुल जाएगी। तो यहाँ आप कुछ भी देखिए filmora, तो आप जो भी यहाँ पे टाइप करेंगे वो यहाँ पे आ जाएगा। और यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं। कलर के बाद आप यहाँ पे एनिमेशन है, एनिमेशन जैसा जो भी करेंगे उसी हिसाब से यहाँ पे आपका जो टाइटल है वो शो होगा यहाँ पे। और कुछ जो प्रीसेट यहाँ पे दिए हुए हैं जिस पे भी आप डबल क्लिक करेंगे देखिए वही यहाँ पे कलर सेम टू सेम यहाँ पे छप जाएगा। तो देख सकते हैं आप। तो इसे ओके कर दीजिए और ये देखिए आपका ये टाइटल यहाँ पे आ जाएगा। तो बहुत ही आसान है टाइटल को भी यहाँ पे लगाना। तो उसके बाद ट्रांसक्शन है दोस्तों। ट्रांसक्शन रहती है कि दो वीडियो को ज्वाइंट जब करते हैं तो उसको ज्वाइंट करने के लिए हमें इफेक्ट जो रहता है उसे कहते हैं ट्रांसक्शन। जैसा एक हम मीडिया और ले आते हैं सैंपल मीडिया को, तो हम ये वाला यहाँ पे रख लेते हैं फुटेज एक और। तो देखिए अभी ट्रांसक्शन में जाते हैं तो ये फेड फेड का यहाँ पे लगाते हैं। तो देखिए आप ये पहली जो फुटेज चल रही है उसका फेड होने के बाद सेकंड फुटेज आपकी आएगी। तो ये नहीं तो आपको दूसरा कोई भी जैसे देखिए लगाना चाहते हैं ये लगाते हैं। तो जैसे देखिए प्ले करेंगे तो ऐसे ट्रांसक्शन एक के बाद दूसरी जो फुटेज है उसे जोड़ने में स्मार्ट आपका प्रोजेक्ट बना देती है, ये देखिए। तो ऐसे ये बहुत सारे ट्रांजैक्शन हैं यहाँ पे, ये आप लगा सकते हैं बहुत ही इजी आसान तरीके के साथ। उसके बाद है इफेक्ट यहाँ पे, तो इफेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं आप, बहुत सारे इफेक्ट यहाँ पे भी दिए हुए हैं। जैसे ये म्यूज़िक का मैं अप्लाई करता हूँ, बस आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो ये देख सकते हैं ये यहाँ पे ये इफेक्ट है हमारा, तो इसे बड़ा छोटा भी कर सकते हैं। जैसे आपका कोई भी वर्ड वगैरह है जो आप छुपाना चाहते हैं, आपकी कोई सीक्रेट ऐसी information है, तो ये देखिए ये इफेक्ट को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ब्लर कर देगा उतने हिस्से को, और इस पर डबल क्लिक करते हैं तो ये इसकी सेटिंग भी है। ब्लर अमाउंट आप जितनी चाहें बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, ओपेसिटी भी जितनी ज़्यादा कम कर सकते हैं यहाँ पे। तो ऐसे बहुत सारे इफेक्ट हैं, तो इसे अभी हटा देता हूँ। उसके बाद है एलिमेंट, तो filmora में एलिमेंट भी बहुत सारे हैं, आप देख सकते हैं। ये भी आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से अगर लगाते हैं तो बस इसे भी आपको यहाँ से उठाना है और फुटेज जो है टाइमलाइन उसके ऊपर रख देना है। देखिए इसे भी आप साइज बड़ा छोटा कर सकते हैं, तो कहीं पे भी आप इसे अपनी स्क्रीन पे इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए तो ऐसे देखिए बहुत सारे यहाँ पे एलिमेंट्स हैं, ये देख सकते हैं आप। जो साइज करना चाहें बड़ा छोटा बहुत ही आसानी के साथ कर सकते हैं। देखिए तो होप के यहाँ तक आपको बिल्कुल समझ आ गया होगा। तो इसके बाद है स्प्लिट स्क्रीन, ये बहुत कम यूज़ में आता है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ आप एक स्क्रीन पे कितनी फुटेज चलाना चाहते हैं उसके हिसाब से है। चलिए ये फोर वाला ले लेते हैं, इसे बस यहाँ से उठाना है, फुटेज के ऊपर लेके जाना है और फुटेज पे जैसे आएंगे देखिए चार स्क्रीन यहाँ पे खुल गई है। फर्स्ट को हमने क्लिक किया, ये वीडियो हमने उठाकर इस पर रख दी, और सेकेंड, सेकेंड पे ये रख देते हैं, और थर्ड है थर्ड पे ये रख देते हैं, और फोर्थ है फोर्थ पे ये रख देते हैं। तो इस पर डबल क्लिक करेंगे, देखिए इसका आप यहाँ पे zoom out and zoom in कर सकते हैं, अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं। तो जैसे हम देखिए प्ले करेंगे, इसको यहाँ से ओके कर दें और देखिए चारों वीडियो चार कॉर्नर पे चलेगी आपकी। तो ऐसे आप अपनी फुटेज को जितने हिस्सों में, जैसे बहुत सारे न्यूज़ चैनल पे आपने डिबेट करते हुए देखा होगा, तो वहाँ पे ये एलिमेंट जो स्प्लिट स्क्रीन है वहाँ पे काम आती है। वैसे हमारे बहुत कम यूज़ में आता है ये। यहाँ पे एडिटिंग किया है, उसे एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट करने के लिए हम यहाँ पे जाएंगे। उससे पहले बता देता हूँ ये रेंडरिंग का है। जैसे हमारी फुटेज ये देखते हैं ऊपर रेड लाइन है, मतलब कई बार बहुत ही जो आपका सस्ता या पुराना पीसी है तो यहाँ रुक रुक के चल रहा है, तो यहाँ से आप रेंडरिंग कर दीजिए।
देखिए रेंडरिंग हो जाएगी, ये ग्रीन हो जाएगी तो वो बहुत ही स्मूथ चलेगी। और यहाँ से आपका जो प्रीव्यू है उसे आप फुल रखना चाहते हैं फुल, या वन हाफ रख लें, वन फोर्थ रख लें। मतलब अगर थोड़ा पुराना कंप्यूटर है तो ये हाफ फुल या वन फोर्थ करने से और भी जो आपकी फुटेज है बहुत ही स्मूथ चलती है। यहाँ पे ये टाइमलाइन का आपको बता ही दिया है कि जूम इन जूम आउट करने के लिए है। तो यहाँ से आप स्नैप शॉट ले सकते हैं। देखिए तो यहाँ से हमें कोई थंबनेल के लिए पिक्चर वगैरह चाहिए तो जैसे ये फ्रेम है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये स्नैपशॉट आ गया है। तो ऐसे आप यहाँ पे स्नैपशॉट भी ले सकते हैं। ये वॉल्यूम का बटन है कम ज़्यादा करने के लिए, और यहाँ से आप स्क्रीन को फुल करके अपना प्रोजेक्ट देख सकते हैं। तो बहुत ही आसान ये filmora का जो सॉफ्टवेयर है एडिटिंग के लिए। तो अभी हम एक्सपोर्ट करते हैं, ये छोटी सी जो फुटेज है यहाँ एक्सपोर्ट पे जाएंगे तो ये देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मेट है। मेन एम पी फोर में ही हम करते हैं। वैसे देखा जाए तो डिवाइस यहाँ पे सारे जो फ़ोन है वो है, यूट्यूब के लिए यहाँ पे अलग से दिया हुआ है, लेकिन ज़्यादातर एम पी फोर में रखेंगे। और यहाँ पे अपनी जो फुटेज वीडियो है उसका आप नाम दे सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैं filmora लिख देता हूँ। और यहाँ पे आपको सेव करना है अपने पीसी में कहीं पे भी, वो आप यहाँ से दे सकते हैं, जहाँ भी आपको सेव करना है फोल्डर में सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पे आप अपनी क्वालिटी जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए फुल एच डी है, फोर के है, टू के है, तो जो भी आपको रखना है वो रख सकते हैं। यहाँ पे फ्रेम है, पर फ्रेम जो भी रखना है ज़्यादातर तीस रखते हैं हम, जहाँ साठ रख सकते हैं। अगर सीधा डायरेक्ट तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं गुड, बेटर और बेस्ट। बेस्ट में सबसे बढ़िया। और ये नीचे का ऑडियो का है तो ऑडियो का छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको ऐसे ही रखेंगे। तो यहाँ से सेटिंग करने के बाद एक्सपोर्ट पे करेंगे क्लिक, और ये देखिए झट से आपका जो प्रोजेक्ट है वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो यहाँ फाइंड टारगेट है, यहाँ क्लोज है, फाइंड टारगेट पे जाएंगे तो देखिए यहाँ पे ये हमारी फुटेज है जो हमने अभी एडिट किया है। तो ऐसे आप बहुत ही आसानी के साथ filmora में एडिटिंग कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपको एक्सपोर्ट नहीं करना है, एडिटिंग बहुत ज़्यादा है, तो आप यहाँ से फाइल में जाके सेव प्रोजेक्ट यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे सेव प्रोजेक्ट पे जाइए, यहाँ पे जो भी आपके प्रोजेक्ट का नाम है वो रखिए और यहाँ पे सेव कर दीजिए। और इसे ओपन करने के लिए फ़ाइल में जाएंगे तो ओपन प्रोजेक्ट पे जाएंगे तो आपका प्रोजेक्ट जितने भी है ये देखिए यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। और भी मेरे बहुत सारे सेव हैं, तो ये filmora ओपन करेंगे तो ये हमारा जो प्रोजेक्ट था देखिए दोबारा से ओपन हो गया है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिए दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।